ये मैदान तेरा जरूर होगा।
लेकिन इस खेल के सबसे पुराने खिलाड़ी हम हैं।
आज के इस वीडियो में बात करेंगे पृथ्वीराज सुकुमारन की द गोट लाइफ के पांच दिनों के वर्ल्ड वाइड कलेक्शन के बारे में, हॉलीवुड की फिल्म Godzilla x Kong और Bollywood की फिल्म Crew के चार दिनों के टोटल कलेक्शन के बारे में, साथ ही साथ अजय देवगन की Shaitaan के 25 दिनों के कलेक्शन के बारे में, तो सिद्धार्थ मल्होत्रा की Yodha के फाइनल वर्ल्ड वाइड कलेक्शन के बारे में, साथ ही साथ इस साल की सबसे बड़ी फिल्म bade Miyan Chote Miyan के एडवांस बुकिंग कलेक्शन के बारे में। तो चलिए शुरुआत करते हैं, देखते रहिएगा पूरा वीडियो, साथ ही साथ कमेंट करके बताइएगा कि इन सभी फिल्मों में आपके पसंद की फिल्म कौन सी है। सबसे पहले अगर बात करें एक्शन पैक्ड फिल्म Yodha के बारे में, जिस फिल्म में हमें देखने को मिले थे सिद्धार्थ मल्होत्रा और उनके साथ दिशा पाटनी, राशि खन्ना। साठ करोड़ के बजट में बनी Yodha फिल्म को सिनेमाघरों में अब कंप्लीट हो चुके हैं अट्ठारह दिन और दोस्तों ये फिल्म लगभग हिंदुस्तान के सभी सिनेमाघरों से अब बाहर होती जा रही है। जी हाँ दोस्तों, फिल्म पहले हफ्ते में ठीक ठाक कमाई कर चुकी थी, दूसरे हफ्ते में भी फिल्म के कलेक्शन एक तरह से ठीक रहे थे, लेकिन तीसरा हफ्ता आते ही फिल्म ने वीकेंड में तो डिसेंट कमाई की, लेकिन मंडे के बाद इस फिल्म के शोज पूरी तरह से कैंसिल हो रहे हैं, जिसके चलते ही ये फिल्म अब सिनेमाघरों से उतर चुकी है। सिर्फ गिने चुने कुछ एक सिनेमाघरों में फिल्म को अब चलाया जाएगा, तो ये कहना गलत नहीं होगा कि फिल्म का जो फाइनल कलेक्शन है वो अट्ठारह दिनों के अंदर ही सामने आ चुका है। हालांकि बात करें यहाँ पर Yodha के अब तक के यानी कि अट्ठारह दिनों के टोटल Box office collection के बारे में, तो दोस्तों इस फिल्म ने अपने शुरुआती दो हफ्तों में इंडिया से नेट कलेक्शन 35 करोड़ 48 लाख रुपए का किया था। वही दोस्तों फिल्म ने अपने तीसरे वीकेंड यानी कि इस शुक्रवार, शनिवार, रविवार इन तीन दिनों में दो करोड़ उन्नीस लाख रुपए की कमाई की। हालांकि यह फिल्म आज यानी कि अट्ठारहवें दिन इंडिया नेट कलेक्शन लगभग 20 लाख रुपए का ही कर रही है। इसी के साथ दोस्तों Yodha का जो अब तक का ऑल इंडिया नेट कलेक्शन है वो सैंतीस करोड़ सत्यासी लाख रुपए का हो चुका है। तो इंडिया ग्रोस कलेक्शन 45 करोड़ 6 लाख रुपए। बता दें दोस्तों फिल्म ने ओवरसीज मार्केट यानी कि विदेशों से 12 करोड़ पिचासी लाख रुपए टोटल कमाए हैं। और इसी के साथ Yodha का जो फाइनल Box office collection है वो सत्तावन करोड़ इक्यानवे लाख रुपए का हो चुका है। बता दो दोस्तों फिल्म का बजट जहां साठ करोड़ रुपए था, उस हिसाब से देखे जाए तो यह फिल्म Box office पर फ्लॉप हो चुकी है। वही दोस्तों अब अगर बात करें Bollywood के मास महाराजा अजय देवगन की फिल्म Shaitaan के बारे में, जिस फिल्म में अजय देवगन के अलावा हमें आर माधवन, ज्योतिका देखने को मिले थे। साठ करोड़ के बजट में बनी Shaitaan फिल्म को इस वक्त 25 दिन कंप्लीट हो चुके हैं और फाइनली दोस्तों फिल्म ने 25 दिनों के अंदर Box office पर जो कमाई की वो सबको सरप्राइज करने वाली है, क्योंकि इस फिल्म के रिलीज होने के पहले सबको लगा था कि एक रीमेक फिल्म है तो शायद ये मूवी Box office पर उतनी अच्छी कमाई नहीं कर पाएगी, लेकिन दोस्तों फिल्म ने सबको सरप्राइज किया और फिल्म के जो वर्ल्ड वाइड कलेक्शन है वो 200 करोड़ रुपए से भी ज्यादा के हो चुके हैं। हालांकि बात करें शैतान के 25 दिनों के डिटेल Box office collection के बारे में, दोस्तों शैतान फिल्म ने 23 दिनों के अंदर ही इंडिया नेट कलेक्शन 140 करोड़ रुपए से ज्यादा का कर लिया था।
तो
वही फिल्म ने अपने 24वें दिन एक करोड़ संतानवे लाख रुपए की कमाई की। हालांकि दोस्तों आज यानी कि 25वें दिन यह फिल्म इंडिया नेट कलेक्शन लगभग 70 लाख रुपए का कर रही है। इसी के साथ दोस्तों शैतान का शुरुआती 25 दिनों के अंदर इंडिया नेट कलेक्शन 142 करोड़ तिहत्तर लाख रुपए का हो चुका है। तो ऑल इंडिया ग्रॉस कलेक्शन एक सौ अड़सठ करोड़ चौबीस लाख रुपए। बता दो दोस्तों फिल्म ने ओवरसीज मार्केट यानी कि विदेशों से बत्तीस करोड़ इक्यानवे लाख रुपए की टोटल कमाई की है।
से
और इसी के साथ अजय देवगन के शैतान का 25 दिनों में world wide box office collection हो चुका है 201 करोड़ 15 लाख रुपए। जी हाँ दोस्तों, फिल्म दुनिया भर में 201 करोड़ रुपए से ज्यादा की कमाई करके बॉक्स ऑफिस पर सुपर डुपर हिट हो चुकी है। वही दोस्तों अब अगर बात करें इस हफ्ते रिलीज हुई हॉलीवुड की one of the biggest film Godzilla x Kong के बारे में, जिस फिल्म को सिनेमाघरों में आज कंप्लीट हो चुके हैं चार दिन। बताना चाहूंगा दोस्तों फिल्म इंडिया में हिंदी, तमिल, तेलुगु, मलयालम, कन्नड़ा, इंग्लिश लगभग चार से पांच भाषाओं में रिलीज की गई थी और फिल्म ने सभी भाषाओं में काफी शानदार कमाई की। हालांकि फिल्म के हिंदी कलेक्शन तो जबरदस्त है, साथ ही साथ फिल्म ने साउथ लैंग्वेजेस में तमिल और खास करके इंग्लिश वर्जन में काफी तगड़ी कमाई कर ली है। हालांकि फिल्म इंडिया के अलावा वर्ल्ड वाइड मार्केट में भी रिकॉर्ड तोड़ कलेक्शन करके सुपर डुपर हिट हो चुकी है। बात करें Godzilla x Kong के शुरुआती चार दिनों के टोटल कलेक्शन के बारे में, दोस्तों इस फिल्म ने पहले दिन इंडिया कलेक्शन पंद्रह करोड़ बाईस लाख रुपए का किया था, वही दूसरे दिन बारह करोड़ पिचहत्तर लाख रुपए और तीसरे दिन संडे था, लग रहा था कि फिल्म के कलेक्शन में ग्रोथ आएगी, लेकिन फिल्म ने तीसरे दिन इंडिया नेट कलेक्शन सिर्फ तेरह करोड़ अस्सी लाख रुपए का किया।
तो
हालांकि दोस्तों आज इस फिल्म के कलेक्शन में एक बड़ा ड्रॉप आ चुका है और ये फिल्म चौथे दिन ऑल इंडिया नेट कलेक्शन पांच करोड़ पचास लाख रुपए का कर रही है। और इसी के साथ Godzilla x Kong का चार दिनों में इंडिया नेट कलेक्शन सैंतालीस करोड़ बीस लाख रुपए का हो चुका है। तो इंडिया ग्रॉस कलेक्शन छप्पन करोड़ पच्चीस लाख रुपए। बता दें दोस्तों हॉलीवुड की वेबसाइट के मुताबिक ये फिल्म चार दिनों में वर्ल्ड वाइड कलेक्शन 200 मिलियन डॉलर का कर रही है, जो कि इंडियन करेंसी के हिसाब से सोलह सौ साठ करोड़ रुपए बनते हैं। तो दोस्तों फिल्म वर्ल्ड वाइड मार्केट में 200 मिलियन की कमाई करके सुपर डुपर हिट हो चुकी है। लेकिन अब अगर बात करें इस हफ्ते रिलीज हुई मलयालम सिनेमा के one of the best film Goat Life के बारे में, तो दोस्तों आपको बता दें कि पृथ्वीराज सुकुमारन की फिल्म गोट लाइफ को हर एक भाषा में खूब प्यार मिल रहा है और फिल्म इतनी शानदार बनकर तैयार हुई है कि इस फिल्म की तारीफें हर कोई करता नजर आ रहा है। और कहीं ना कहीं दोस्तों एक अच्छी फिल्म होने की वजह से इस फिल्म को बॉक्स ऑफिस पर जो कलेक्शन देखने को मिले वो पूरी तरह से धमाकेदार है। सबसे पहले तो आपको यह बता दें कि इस फिल्म का बजट है अस्सी करोड़ रुपए, लेकिन दोस्तों मैं लिख के देता हूं कि जितना इस फिल्म का बजट है ना उससे दुगनी कमाई ये फिल्म करने वाली है। हालांकि आप में से बहुत सारे लोगों के माइंड में यह बात आई होगी कि इसका बजट अस्सी करोड़ क्यों, तो दोस्तों इस फिल्म को बनाने में पूरे सोलह साल लगे हैं।
अगर बात की जाए यहाँ पर द गोट लाइफ के अब तक के यानी कि पांच दिनों के टोटल Box office collection के बारे में, दोस्तों इस फिल्म ने अपने पहले दिन इंडिया नेट कलेक्शन सात करोड़ साठ लाख रुपए का किया था, दूसरे दिन कमाए थे छह करोड़ इक्यासी लाख रुपए और तीसरे दिन सात करोड़ पिचहत्तर लाख रुपए।
तो
वही दोस्तों फिल्म ने चौथे दिन ऑल इंडिया नेट कलेक्शन नौ करोड़ बीस लाख रुपए का किया। हालांकि दोस्तों ये फिल्म आज यानी कि पांचवें दिन इंडिया नेट कलेक्शन कर रही है चार करोड़ पचास लाख रुपए। और इसी के साथ द गोट लाइफ का शुरुआती पांच दिनों के अंदर इंडिया नेट कलेक्शन पैंतीस करोड़ छियासी लाख रुपए का हो चुका है। तो इंडिया ग्रोस कलेक्शन बयालीस करोड़ पैंसठ लाख रुपए। फिल्म ने ओवरसीज मार्केट यानी कि विदेशों से अट्ठाईस करोड़ चालीस लाख रुपए की टोटल कमाई की है। और इसी के साथ दोस्तों द गोट लाइफ का शुरुआती पांच दिनों के अंदर world wide box office collection इकहत्तर करोड़ पांच लाख रुपए का हो चुका है। जिस तरह से फिल्म डेली Box office पर शानदार कमाई करती जा रही है उसे देखकर इतना कहना तो कंफर्म है कि यह film Box office पर एक बड़ी ब्लॉकबस्टर बनने वाली है। वही अब अगर बात करें इस हफ्ते रिलीज हुई Bollywood की फिल्म क्रू के बारे में, पचास करोड़ के बजट में बनी क्रू फिल्म को सिनेमाघरों में आज हो चुके हैं चार दिन और फिल्म ने चार दिनों के अंदर अपने बजट से कहीं ज्यादा कमाई दुनिया भर में कर ली है। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि इस फिल्म में हमें देखने को मिल रहे हैं Kareena Kapoor, Tabu, Kriti Sanon, Kapil Sharma और Diljit Dosanjh. फिल्म को लोगों ने काफी ज्यादा पसंद किया, जिसके चलते इस फिल्म की ओपनिंग तो काफी जबरदस्त थी, साथ ही साथ फिल्म ने वीकेंड में भी बढ़िया कमाई की और वीकडेज आने के बावजूद भी फिल्म के कलेक्शन में कोई बड़ा ड्रॉप देखने को नहीं मिला। तो इतना तो कंफर्म हो जाता है कि यहां पर क्रू film Box office पर मिनिमम सौ करोड़ रुपए से ज्यादा की कमाई करेगी। हालांकि इस वक्त बात करें फिल्म के चार दिनों के टोटल कलेक्शन के बारे में, दोस्तों क्रू फिल्म ने पहले दिन इंडिया नेट कलेक्शन दस करोड़ अट्ठाईस लाख रुपए का किया था, दूसरे दिन कमाए थे दस करोड़ सत्यासी लाख रुपए, तो तीसरे दिन फिल्म का कलेक्शन बारह करोड़ पैंतालीस लाख रुपए का रहा था।
तो
बात करें इस फिल्म के आज यानी कि चौथे दिन के कलेक्शन के बारे में, तो फिल्म को जो आज ऑक्यूपेंसी मिली हो पहले दिन के मुकाबले पचास परसेंट ड्रॉप हो चुकी है। यानी कि दोस्तों द क्रू फिल्म अपने चौथे दिन इंडिया नेट कलेक्शन पांच करोड़ दस लाख रुपए का कर रही है। इसी के साथ क्रू फिल्म का चार दिनों का इंडिया नेट कलेक्शन अड़तीस करोड़ सत्रह लाख रुपए का हो चुका है। वही इंडिया ग्रोस कलेक्शन छियालीस करोड़ पांच लाख रुपए। बता दें दोस्तों फिल्म ने ओवरसीज मार्केट यानी कि विदेशों से बाईस करोड़ पिछहत्तर लाख रुपए की टोटल कमाई की है। और इसी के साथ क्रू फिल्म का चार दिनों का world wide box office collection अड़सठ करोड़ अस्सी लाख रुपए का हो चुका है। जी हाँ दोस्तों, फिल्म दुनिया भर में अड़सठ करोड़ अस्सी लाख रुपए की कमाई चार दिनों में कर चुकी है और सब कुछ सही रहा तो फिल्म का फर्स्ट वीक कलेक्शन ही सौ करोड़ रुपए का हो जाएगा। जैसे कि मैंने आपको बताया फिल्म का बजट है पचास करोड़ रुपए, उस हिसाब से देखे जाए तो यह film Box office पर सुपर हिट होने वाली है। लेकिन दोस्तों अब अगर अंत में बात करें इस साल की सबसे बड़ी फिल्म bade Miyan Chote Miyan के बारे में, अली अब्बास जफर के डायरेक्शन में बन रही फिल्म bade Miyan Chote Miyan, जिस फिल्म में हमें देखने को मिलेंगे सुपरस्टार Akshay Kumar और Tiger Shroff. साथ ही साथ इस फिल्म में मानुषी चिल्लार, सोनाक्षी सिन्हा और अलाया एफ में नजर आएंगे। दस अप्रैल को रिलीज होने जा रही इस फिल्म को सिनेमाघरों में दस्तक देने में अब समय बचा है सिर्फ नौ दिनों का। ऐसे में जितने भी Akshay Kumar और Tiger Shroff के फैंस हैं वो बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं कि इस फिल्म की एडवांस बुकिंग कब शुरू होगी। तो दोस्तों आपको बता दें कि यहाँ पर bade Miyan Chote Miyan की जो एडवांस बुकिंग है वो इंडिया में तो शायद आने वाले दो तीन दिनों में शुरू की जाएगी, लेकिन इस फिल्म की जो ओवरसीज की एडवांस बुकिंग है उसे ऑलरेडी दो दिन पहले शुरू कर दिया गया है और फिल्म को ओवरसीज मार्केट में जो रिस्पॉन्स मिला है वो काफी बढ़िया है। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि bade Miyan Chote Miyan की ओवरसीज कंट्रीज में यूएसए, ऑस्ट्रेलिया, यूके, जर्मनी और यूएई तीन चार देशों में एडवांस बुकिंग को दो दिन पहले शुरू किया था, जहां से फिल्म ने अभी तक एडवांस बुकिंग में एक लाख इक्यानवे हजार डॉलर की कमाई की है। तो दोस्तों फिल्म को रिलीज होने में अभी भी एक हफ्ते से ज्यादा का समय बाकी है, लेकिन फिल्म ने विदेशों से अभी से ही अच्छी खासी एडवांस बुकिंग की शुरुआत कर दी है। अब देखते हैं कि जब इस फिल्म की इंडिया में बुकिंग शुरू होगी तो यह फिल्म इंडियन Box office पर क्या कमाल करती है। हालांकि दोस्तों इतना तो पक्का है कि यह फिल्म इस साल की सबसे बड़ी Bollywood की तरफ से ओपनिंग लेने वाली है और सब कुछ सही रहा तो ये मूवी पहले दिन वर्ल्ड वाइड मार्केट में पचास करोड़ रुपए से ज्यादा की कमाई कर सकती है। बाकी दोस्तों आपको क्या लगता है bade Miyan Chote Miyan film box office पर फाइनल कलेक्शन कितने करोड़ का करेगी? अपनी राय कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं और daily box office collection videos देखने के लिए आपके अपने इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, जब तक के लिए ख्याल रखें अपना और अपने माता पिता का। जय हिंद, वंदे मातरम।